हे गाई स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से अपने स्क्रीन गाड को अपने LG G8X स्मार्टफोन में अपलाई कर सकते हैं ना सिर्फ स्मार्टफोन आप इसमें जो डूल स्क्रीन भी दिया गया है उसमें भी आप किस तरीके से अपलाई कर सकते हैं मैं सारे स्टेप्स को आपको एक एक करके बताने वाला हूँ तो मेरी आपसे रेक्विस्ट है कि आप एक एक स्टेप को ध्यान से देखिएगा और वीडियो को मैं फॉस फॉरवर्ड करके दिखाऊंगा ताकि आपको क्लियर आडिया लग जाए ये वीडियो आप ही की डिमान पर है तो आशा करूँगा कि आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे कि पास कोई भी एक क्लीनिंग क्लॉथ हो तो उससे आप अपने स्क्रीन को अच्छे से साफ कर लीजिए या आप चले जाएए दुकान पर वहाँ पर आप एक वाइप प्लीनिंग क्लॉथ को खरीद लीजिए ये आप जो देख रहे हैं सफेद कलर का उसको ही मैं क्लीनिंग क्लॉथ बोल रहा हूँ तो यहाँ पर मैं सबसे पहले क्या करता हूँ कि अपने साफ सफाई करने के बाद फिर से स्क्रीन गार्ट को यहाँ से निकाल लेता हूँ और आप ध्यान दीजिएगा कि दो layer है एक screen guard पर तो सबसे पहले layer को निकाल कर आपको अपने screen पर apply करना पड़ेगा फिर उसके बाद उपर से जो दूसरा layer है उसको भी निकालना पड़ेगा तो आप जैसा कि देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक layer को निकाल दिया है और मैं यहाँ पर अपने screen पर अपने screen guard को apply कर रहा हूँ तो आप ध्यान से देखिएगा कि कहीं भी मतलब उपर नीचे ना हो अगल बगल ना हो otherwise जो आपका screen guard है वो बेकार हो सकता है तो आप ध्यान से जब तक आपको लगना जाए कि सही से adjust नहीं हो रहा है तब तक आप उसको adjust करते रहिए फिर उसके बाद जाकर आप जैसे ही adjust हो जाए आप beat से उंगली को घुमा दीजेगा फिर उसके बाद आपका screen guard है वो आपके screen पर लग जाएगा तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर अपने दूसरे layer को भी निकाल लहा हूँ और आप देख सकते हैं कि मैंने अपने दूसरे layer को भी निकाल लिया है screen guard से और जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा जो screen guard है वो पूरे अच्छे तरीके से मैंने इसको apply कर दिया है और यह मेरे display पर काफी अच्छे से भी लग चुका है तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरा जो screen guard है वो पूरा edge to edge है मुझे देख कर यह काफी अच्छा लगा और यह आप समझ लीजिए कि यह tempered glass नहीं है screen guard है जैसा कि आप देख सकते हैं काफी अच्छी तरीके से मैंने इसको apply कर दिया है अब यहाँ पर देख सकते हैं कि अपने screen guard को apply करने वाला हूँ और यहाँ से अब मैं इसको apply करने जा रहा हूँ तो जब तक adjust नहीं हो जाता है तब तक मैं इसको adjust करूँगा अब यहाँ से मैं दूसरे layer को भी निकाल लेता हूँ दूसरे layer को मैं यहाँ से निकाल तो लेता हूँ बटे आपको यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि careful लहीएगा अगर दूसरे layer को आप निकाल लहे हैं तो वहाँ पर धूल मिट्टी नहीं जाने चाहिए तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि अच्छे तरीके से staff कर लीजिए अ मैं यहाँ से adjust करके अब यहाँ से मैं क्या करूंगा कि बीच से अपने उंगली को कुमा दूंगा तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि यह जो bubble है वो पूरी तरीके से यहाँ से हट चुका है कुछ थोड़े बहुत bubbles रह जाएंगे तो आप tension ना लीजिएगा जब आप आपने screen guard को apply कर दिएंगे तो वहां से आप चाहें तो अपने screen guard से उस bubble को भी हटा सकते हैं तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यह final product है मैंने यहाँ पर apply कर दिया है जैसा कि आप यहाँ पर उपर की तरफ देख सकते हैं यह जो थोड़ा सा बेजल bubble आ चुकश गया को apply करने की तो यहां से मैं cleaning cloth से इसको अच्छी तरीके से साफ कर लेता हूँ इसके screen को यहां पर अगर dust remover का भी काम लगता है तो मैं उसको भी use में ले लेता हूँ तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहां पर काफी अच्छे से इसको साफ किया है लगबग से दो मिनट मैंने इसको साफ किया अब जाकर बारी है एक layer को उतारके screen guard को apply करने की तो यहां से मैंने एक layer को हटा दिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहां पर एक आप यहां पर देख सकते हैं मैंने screen guard पर एक paper लगाया हुआ है वो इसलिए कि जो दूसरा layer है वो छुप जाता है यानि कि निकल नहीं पाता है इसलिए मैंने वहां पर paper लगाया था बट यहां पर देख सकते हैं आप कि मैं यहां पर इसको adjust कर रहा हूँ आप अच्छे से ध्यान से देखिएगा कि जब तक यह adjust ना हो जाए तब तक आप इसको apply मत कीजेगा तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने adjust करने के बाद यहां पर दूसरे layer को भी हटा दिया है और इसको यहां पर मैं adjust कर रहा हूँ ताकि कहीं से भी air bubble ना निकल करा है तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहां से दूसरे layer को भी निकाल लिया है और आपके सामने है ये जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहां पर फिर से अपने screen guard को निकाल लिया है तो tensionally वाली बात नहीं है मेरा एक बार में fit नहीं हुआ था तो मैंने एक बार निकाल कर फिर उसके बाद से इसको लगाया है बट आप ध्यान दीजेगा कि वहाँ पर कहीं भी आपको dust बगरा ना रहें अदरवाइस आपका जो screen guard है उस पर bubble आ सकते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये है final product जिसमें मैंने अपने screen guard को apply कर दिया है आप यहाँ पर देख सकते हैं काफी अच्छा cut out उपर की तरफ दिया गया है और ये जो screen guard है वो edge to edge है यानि कि अगर आप इसमें अपने back cover को भी इस्तिमाल करेंगे तब भी आपको कोई भी का मौका देखने को नहीं मिलेगा और जैसा कि आप देख सकते हैं काफी खुबसूरती से ये screen guard हो चुका है और हलका सा bubble आप कोने के साइड में देख रहे होंगे बट वो मायन नहीं कर सकते हैं आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि यह है यहाँ पर चौथा और final जो मैं यहाँ पर apply करने वाला हूँ अपने पीछे के साइड में और जैसा कि आप देख सकते हैं इसको भी आप अच्छे से clean कर लीजेगा और clean करने के बाद अगर आपको लगे कि कहीं भी और dust बगरा है तो आप dust remover से dust को भी हटा लीजेगा ताकि आपका जो screen guard है वो smoothly आपके back मे fit हो जाए तो मैं यहाँ से अब दोनों layer को हटा कर फिर यहाँ से इसको adjust करता हूँ सबसे पहले बारी है एक layer को हटा कर इसको adjust करने की तो मैंने यहाँ से दोनों layer को हटा कर अपने screen guard अपने back panel पर apply कर दिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं आप थोड़ा सा यहाँ पर size तरीके से यह adjust हो चुका है और यहाँ पर काफी अच्छा यह elegant look लग रहा है और अगर आप देख सकते हैं कि यह है final product जो यहाँ पर मैंने अपने ती चारो हुई screen पर अपने screen guard को apply कर दिया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे touch वगरा में कोई भी शिकायत नहीं है कोई भी यहाँ पर delay नहीं हो रहा है तो यह काफी अच्छा है और पीछे का भी आप देख सकते हैं काफी अच्छी तरीके से यह fitting हो चुका है अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कोने के तरफ एक LG G8X का charger रखा हुआ है तो उसकी वीडियो भी आपको बहुत ही जल देख देखने को मिल जाएगी उसके लिए